सूप्रभात मेरे प्यारे बच्चो बच्चो मुझे आशा है कि आप सब शाकुसल घर में रहकर पढ़ाई कर रहे हैं आज बच्चो मैं अन्मोल रत्म पुस्तक इस पुस्तक से जो पाट आपको पढ़ाने जा रहे हूं पाक 14 हम नन्हे नन्हे वीद ये एक बहुत अच्छी सी कवीता है जिसे आपकी तरह ही कुछ छुटे छुटे बच्चे अपनी बहादुरे का बखान भारत देश के लिए किस तरह से कर रहे हैं वो बताया गया है इसके भाग एक में मैंने कुछ पंक्तिया आपको पढ़ कर गा कर सुनाया था समझाया था इसके भाग दो में जो मैं आपको बताने जा रहे हूं वो इस प्रकार है पढ़ने में ध्यान लगाते हैं आपकी तरह ही छुटे छुटे बच्चे हैं जो बोल रहे हैं कि हम पढ़ने में ध्यान लगाते हैं हम खूब खेलते खाते हैं खूब खेलते भी हैं और खाते भी हैं जब हम काम में जुट जाते हैं और भी बच्चे बोल रहे हैं जब हम काम में जुट जाते हैं फिर हमको हटा नहीं सकते हैं चाहे कोई भी हो हमको हटा नहीं सकते हैं चाहे वो ओले विजली या शम्शीर हो ओले का अर्थिया है बच्चों कि जब बहुत अधिक बारिश होती है कभी-कभी आस्मान में पानी जो वो बर्फ के टुकडों के रूप में बन जाते हैं और वो आस्मान से धर्दी पर गिरते हैं तो बच्चे वही बोल रहे हैं जब हम किसी काम में जुट जाते हैं फिर हमें चाहे वो ओले हो बर्फ के छुटे-छुटे टुकडे हो चाहे विजली हो विजली बहुत ही खतरनाग होती है विजली हो या सम्शीर यानि की तलवार हो कोई भी हमें हटा नहीं सकते इसलिए मत हमें नन्हे बच्चे समझो बच्चे बोल रहे हैं कि मत हमें नन्हे बच्चे समझो हम हैं भारत देश के वीर ये इसके भाग दो में बताया गया बच्चो अभी मैं आपको ये कविता पूरा शुरू से अंतत पढ़के सुनाने जा रही हूँ बच्चे छुटे छुटे बच्चे बोल रहे हैं मत हमें नन्हे बच्चे समझो हम हैं भारत के वीर क्या कहा आकल मने की बुद्धी आकल के कच्चे हैं हम अभी अपने बुद्धी दिमाग से थोड़े कच्चे हैं हम सभी शेर के बच्चे हैं हम सभी किसके बच्चे हैं? शेर के बच्चे हैं विश्वासी, सीधे और सच्चे हैं अवसर पर विश्वासी, सीधे, सच्चे हैं और जब अवसर आएगा तब अवसर पर चला दिखा देंगे अर्जुन के जैसे तीर जैसे अर्जुन तीर चलाने में निपून था उसी तरह से हम भी अवसर पर चला दिखा देंगे अर्जुन के जैसे तीर मत हमें नंडे बच्चे समझो, हम हैं भारत के वीर पढ़ने में, पढ़ने में, पढ़ने लिखने में, पढ़ने में ध्यान लगाते हैं हम खूब, खेलते और खाते हैं फिर जब हम काम में जुट जाते हैं फिर हटाना हमको सकते हैं ओले बिजली और शमसीर क्या कहा ओले बिजली शमसीर मत हमें नंधे बच्चे समझो हम है भारत के वीर अपने भारत देश की वो सब गुनका रहे हैं भारत देश के बारे में बता रहे हैं तो बच्चो आप सब को भी छुटे छुटे इनकी तरह से छुटे छुटे बच्चे हैं आप सब को भी इनकी तरह से बनना हैं बहादूर बनना हैं अपने देश के लिए बड़े कारे करने बच्चो इस कविता को आप भी पढ़ेंगे और घीत के पाध्यम से गागार करके भी आप इसे याद कर सकते हैं, हमें सुना सकते हैं और साथ ही साथ इस कविता को मैंने दो भागों में इसका वीडियो बनाया हैं, आपके पास मैं इसे भेजूँगी और साथ ही साथ इसके जितने भी सब्दार्थ है प्रश्कृत्तर है एक्सरसाइज है उसको भी मैं पूरा करके आपके वाट्सप के माध्यम से आपके पास भेजा करूंगी और आप उसे पूरा करेंगे करने के बाद मेरे पास करेक्शन के लिए भेजेंगे और मुझे पूर बहुत पसंद आई होगी धन्यवाद